तो यहां से आप देख सकते हैं रबर डैम काफी ज्यादा खुबसूरत है ब्यासर करके अदेशा नुचार यहां पर हम लुचपूरत है अभी जाना हम को रबर डैम नाइट के व्यू देखने के लिए यहां से आप देख सकते हैं व्यू नाइट का कैसा लग रहा है अभी जानल यहां सेगेंड एपिसोड और सेगेंड एपिसोड नो भी हम लोग उसी जगह पर है यानि कि विश्णूपर टेंपल के जो घाठ वाहां पर फलगू रिवर यहां पर पूरा भर चुगा है और रवर डैम भी बन करेंगे अप्लीट हो चुगा लेकिन इस बीच कि जो SDRF की टीम है वो काफी एहम रोल इसमें आधा कर रही है काफी जबर्दस रोल प्ले कर रही है सैफ्टी को लेकर के देखा जाए या फिर लोगों को ध्यान रखने के लिए कि किस तरह से लोग पानी के अंदर जादा गहराई तक ना उतरे और अगर कोई हैपनिंग हो करके बहुत मुस्तादी से तहनात रहें करके निगरानी कर रहें देख रहें बोर्ट भी पेट्रॉलिंग कर रही है रेगुलर पल्गू नदी के अंदर और यह चीज देख रही है कि कोई किसी तरह की कोई घटना ना हो जाए तो पहले मैंने नहीं देखा था पहले पानी पानी नहीं रहता था लेकिन जब से रवर्ट डैम का हुआ यहां बना है बिल्कुल उसके बाद पानी यहां इसीर होने लगा जिसके चाहते एक घटना भी हुई है इस ब्रीज पर से एक लड़का फुद लिया अच्छ उच्छ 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 लगाया गया है यहां यहां लगाया गया है और प्रॉप तरही के से रड़का भी कि गए derivative लगया ओर SU shy कि पानी या 0 तो कम हो जाता है लेकिन जैसे ही वहां बंद कर दिया जाता है तो वाटर लेवेल बढ़ जाता है तो यहां बीच में जहां बोट है आप देख रहे हैं वहां तो दस फिट पानी हो सकता है कम क्योंख बिलकुल तो कुछ इस तरह के हालात अभी यहां के बने हुए विश्नुपा जो घाट है वहां पर सरलोग तैनाथ है और अब आम जनता के लिए धिब तैनात यहां के ओल तैनाथ नहीं है और जगा प्रितिला है और जगह जहां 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 सरोवर है वहां बोट लगा रहेगा किसी भी तरह कोई भी ऐसा है अपनिंग हो उसके लिए SDRF प्रॉपर तरीके से हर जगह तैनाथ तो अभी हम लोग जा रहे हैं विद पर्मिशन ऑफ SDRF हम लोग जा रहे हैं बोट पर और बोट से यह पूरा जगह का मुआयना करेंगे देखेंगे तो चलिए फिर अभी यहां से निकल रहे हैं बोट के ऊपर यह देख सकते हैं SDRF बिहार और यह बोट हमारे यह यहां पर लगाई गई है अब ही हम लोग यहां पर बोट के ऊपर आचुके हैं और विदाउट लाइफ जैकेट आप लोग नहीं देते हैं इजाज़त जाने की बिल्गूल पानी के लिए बुलेट प्रूफ है यह बाइब है यह बाइब आप लगाई बासर घंटे तक क्या बात है अब आप अब हम लोग है और यहां से हमाई राइब शुरू होने जा रही है यह बोट है अभी निकल चुकिए हैं और यहां साथ ही चल रहे अभी का कि पूरे तरीके से यह देखा जा रहा है कोशिश की जारी है हम लोग की सैफटी में कोई कंई और आज है क्यों रोग यहां फे सर लोग तो बहुत अच्छा है और सुमेर्स है त्ढ़ने वाले लेकिन हम लोग खो स्विमिंग उतनी नहीं आती है वाट फिर भी टीक है यहां पर जो पित्री पर मेला मेला है इसमें मेला में यहां पर मुकमंत्री आये हुए ते उनिक वेती रिजन में उहें सब्सक्राइब करके आदेशा नुसार यहां पर हम लोग तो ग्राउंड जीरो पर दे लोगों के लिए क्या इंस्ट्रक्शन था कि कोई अगर गिर जात सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करें इस पर देखेंगे वैसे ब्रीज के ऊपर से तो सभी लोग देख रहें लेकिन हम लोगो मौका मिला है हम लोग परमिशन लिया सर से कि सबसे बड़ा मकसद यही था कि फालगू रीवर में पानी सालो बर रहें क्यूंकि यहां पर पानी हुआ ही नहीं करता था और बहुत ही कम टाइम ऐसा होता था जब यहां पर पानी देखने को मिलता था प्रिखास करके बर्सात के टाइम पर लेकिन अभी क्या है ना कि यहां पर हमेशा ही पानी रहेगा तो काफी ज्यादा अच्छी बात है सिर्डालू को यह बहुत मुद्द मिलेगी पल्गुर इवर में SDRF की बोट पर हम लोग यहां पर गूम रहे हैं और काफी अच्छा लग रहा है भाईया लोग के सपोर्ट से कि हम लोग ने बोला कि सर एक राइड हम लोगो दे दीजिए अगर हम लोग देख सकते हैं तो शायद तो हम लोग अभी निकले थे कुंट घाट तक पहुँशने वाले और एक चीज में और भी आपको बता दू कि यहां पर बीच बीच में अगर सपोर्ट की पानी कभी घटता है तो उसके बाद जो उसके जगह पर पानी फुल्फिल करेगा तो यहां से बोरिंग की गई है कई जगों पर बोरिंग किया ग काप पिंडदान करते हैं तो उनको भी एक्सेक्टेशन होता है कि वा अपने पित्रों कें फॉल्गू-brid время में पांई मिले और पानी मिलने के साथ ही साथ वह यहा पर अपने पित्रों का पानी नहीं रहेगा तो फिर वह अस्नान नहीं करेंगे तो सही से कुछ हो नहीं पायेगा लेकिन अभी क्या है ना फालगुरी वह पानी के वज़ें से काफी मजा पाइब जब तक हम लोग साथ है कुछ नहीं हो रहे हैं बिल्कुल जबर्दस तरीके से हाइ स्पीड में यहां पर भाईया लोग के साथ हम लोग इस नदी में यहां पर घूम रहे हैं और काफी इंजुआए कर रहे हैं यह पॉसिबल ही नहीं था यार कि फल्गु रिवर में भी इस तना पानी देखने को मिलेगा कि SDRF की बोर्ट तैनात हो ज लोग आचुके हैं किनारे पे और काफी अच्छा लगा यार यार फीरेसली पल्गु रिवर में यह से पानी में घूमना और इस चीज को फिल करना बहुत ही जबरदस्त है और यहां पर देखिए जो है नहाने भी लगी है यहां पर देखिए बहुत मजा है और इस तरह सान बहुत अच्छा लगए तो गाइज अभी घड़ी में बच चुके हैं साथ और हम लोग अभी नाइट व्यू का वेट कर रहे हैं कि कैसे रात हो जाती है तो आपको और अच्छा व्यू दिखा सके तो इसलिए हम रुके रहे गिया में पटना लोटे नहीं तो अभी रात हो च अच्छे से एक रास्ता जाता है जो कि सीधा निकलता रवर डायम के पास तो अभी हम लोग उसी रास्ते को लेगर के वहां तक पहुंचेंगे और यहां से वाक करते हैं हम लोग निकल रहे हैं अच्छे सब्सक्राइब अच्छे सब्सक्राइब और यहां से आप देख सकते हैं व्यू नाइट का कैसा लग रहा है अब यह जिस्टिफाई नहीं कर पा रहा हूं कैमरा आपको लेकिन आप देखिए ड्रोन शॉर्ट्स में कैसा व्यू आता है वैसे मुझे बहुत जबर सब्सक्राइब लगों का देखिए लोग अभी घाट के नहीं खड़े हुए फल्गू नदी पर पानी का जो यह व्यू है ना उसको देखने के लिए और पानी थोड़ा सा उपर नीचे उपर नीचे वह रहे क्योंकि जब लोग दिन में आया थे तो पानी वहां पेता जहा सेलेक्ट